जय हिंद दोस्तों, मैं Vijay Shukla, international coach, international athlete, Athletic Federation of India से रिकॉग्नाइज्ड कोच। तो आपका मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जहां पर होती हैं स्पोर्ट्स की 100% साइंटिफिक बातें, नो बकवास, ओनली साइंस के अकॉर्डिंग Training क्या होनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूं, अगर आपके पैर नहीं उठते हैं, आप 1600 मीटर की तैयारी कर रहे हैं, 5 किलोमीटर की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप हाफ मैराथन या मैराथन की तैयारी कर रहे हैं और आपको लगता है कि आपके पैर लास्ट में थक जाते हैं, आपके पैर नहीं उठते हैं, आप स्ट्रेंथ Training भी कर रहे हैं, आप इंडोरेंस भी कर रहे हैं, आप स्ट्रेचिंग भी कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी पैर लास्ट में उठते नहीं है। तो आप हैमस्ट्रिंग की स्ट्रेंथनिंग करते हैं, काफ की स्ट्रेंथनिंग करते हैं, लेकिन एक मेजर पार्ट है जो रनिंग में बहुत जरूरी है। तो मैं आपको समझाना चाहूंगा with the support of this human bone structure. तो जैसे कि आप देख सकते हैं, जो हमारा शिन बोन, जिसे हम जिसपे सिन स्प्लिट्स होते हैं, नॉर्मली हम लोग शिन बोन बोलते हैं, वो इस तरीके से हमारे फीट से कनेक्ट होता है। और जब भी आप दौड़ते हैं तो इस तरह से आप स्ट्राइड लेते हैं। आपने काफ की स्ट्रेंथ कर ली जो कि यहां पर लोकेटेड है, आपने हैमस्ट्रिंग की कर ली जो ऊपर है, आपने पेट की कर ली, एब्डोमेन्स की कर ली, लेकिन जब तक आपका प्लेंटर, ये जो शिन का जो पोर्शन होता है, जब तक ये स्ट्रांग नहीं है, आपकी रनिंग अच्छी होगी ही नहीं। और अगर ये स्ट्रांग नहीं है तो आपके एंकल में पेन रहेगा, आपके तलवे में पेन रहेगा। ज्यादातर लोग मेरे को कंप्लेन करते हैं कि सर तलवे में पेन है। तो एंकल या फिर हम फीट की अगर हम बात करें, इस तरह से हमारा फीट होता है, और जब तक इसकी स्ट्रेंथनिंग नहीं होगी, क्योंकि लास्ट ब्लास्ट, लास्ट किक यहीं से आता है, यही आपको एक इलास्टिसिटी देता है जंप करने के लिए। तो जब तक इस फीट की स्ट्रेंथनिंग नहीं करेंगे, आपकी जो दिक्कत है वो काफी हद तक सॉर्ट आउट नहीं होगी। तो अब इसकी दिक्कत को ठीक करने के लिए क्या कर सकते हैं, उसे बताने से पहले मैं आपसे कमेंट में चाहूंगा कि आप कमेंट करके बताएं कि कौन-कौन लोग हैं जिसने कभी भी फीट की एक्सरसाइज नहीं करी है, और अगर आपने करी है तो कौन सी करी है। चलिए कमेंट करके बताइए। ओके, धन्यवाद। उम्मीद करता हूं कि आपने कमेंट करके बता दिया है। तो अब मैं आपको सिर्फ दो ऐसी एक्सरसाइज बताऊंगा जिससे कि आपके अगर आर्च में प्लांटर वाले पोर्शन में पेन रहता है, या फिर आपके एंकल में पेन रहता है, या फिर आपके लेग्स नहीं उठते हैं, उन दो एक्सरसाइज को करके आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं हमेशा के लिए। वो एक्सरसाइज कब करनी है, कैसे करनी है और कौन सी दो एक्सरसाइज है, उसके लिए चलिए शुरुआत करते हैं आसान भाषा में।
सबसे पहले समझने की जरूरत यह है कि आप देख सकते हैं एक तरफ मैंने ह्यूमन बोन का स्ट्रक्चर रखा है और एक तरफ मेरा पैर है। तो इस तरीके से हमारा पैर, पैर लोकेटेड होता है। और सबसे ज़्यादा जो हमें जो बाउंस मिलता है वो हमारी आर्च से मिलता है, मतलब कि इस वाले पोर्शन से मिलता है। अगर मैं ह्यूमन स्ट्रक्चर से दिखाऊं तो जो इनर साइड होती है, जब तक आप इस मसल्स की स्ट्रेंथनिंग नहीं करेंगे, जिसे सिंपली लैंग्वेज में हम प्लांटर बोलते हैं, तो आप मेरे पैर में देख सकते हैं, जब तक प्लांटर की स्ट्रेंथनिंग नहीं करेंगे तब तक जो आपकी रनिंग में जो फाइनल किक है, जो बाउंस है, वो तब तक नहीं आएगा। अब इसकी स्ट्रेंथनिंग लेकर आप लोग करना क्या है, चलिए उन एक्सरसाइज की बातें करते हैं। इन एक्सरसाइज के लिए आपको चाहिए क्या, इस तरह का ये ह्यूमन बोन स्ट्रक्चर तो बिल्कुल नहीं चाहिए, जो आप देख सकते हैं मेरे पास है।
आपको एक तौलिया लेना है, उस तौलिया को इस तरह बिछा लेना है। ध्यान रखने वाली बात है कि तौलिया को जिस भी सरफेस पे या जिस भी ग्राउंड पे बिछा रहे हैं वो फिसलने वाला होना चाहिए। उसके ऊपर दोनों पैर ऐसे करके खड़े हो जाएं। अब पैरों को बगैर उठाए पैर की उंगलियों की सपोर्ट के साथ आपको आगे सरकना है। आप देखेंगे बहुत मुश्किल होता है और तौलिया क्या है, सरक के फोल्ड हो जाता है, लेकिन इसी से आपकी आर्च की स्ट्रेंथनिंग हो रही है। आप धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। जब ये सुकड़ जाता है इसको फिर से सीधा कर लीजिए और फिर से करिए। इससे जो पैर का जो आर्च है, ये वाला जो पोर्शन है, इसकी जो मसल है, जो प्लांटर है, उसकी बहुत स्ट्रेंथनिंग होती है। और जो प्लांटर है, आप देखेंगे हमारी जो काफ मसल होती है, काफ मसल आके समवेयर हमारे एंकल में आके इन्फ्यूज होती है, मतलब कि जुड़ती है प्लांटर से, प्लांटर यहां से आके जुड़ता है। तो इसकी स्ट्रेंथनिंग होती है, जिससे कि आपकी जो लेग्स ना उठने की समस्या है वो काफी हद तक दूर होती है। अब चलिए बात करते हैं दूसरी एक्सरसाइज की। तो उसके लिए आप इस तौलिया को हटा दीजिए और आपको सुपरनेशन, मतलब पैर को आउटवर्ड रोल करके इस तरीके से वॉक करना है। इससे फिर से क्या होगा, जब आप सुपरनेशन पोजीशन में जाते हैं, ये हमारा पैर है और जब हम इस तरह से इसे रखते हैं तो हमारे आर्च की इस वाले पोर्शन की स्ट्रेंथनिंग होती है। इसको भी आप कर सकते हैं। तो ये दो एक्सरसाइज हैं जो आपको करनी है। अब ध्यान रखना है, पहली वाली जो टावल को हम स्क्वीज कर रहे थे वो एक्सरसाइज आपको दो से तीन मिनट करनी है और ये एक्सरसाइज आपको दस स्टेप, यानी कि राइट पैर से दस बार, लेफ्ट से दस बार, और दिन में सिर्फ दो बार करनी है, वो भी अपनी मेन Training से पहले।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं ये दोनों एक्सरसाइज आप रेगुलर करेंगे, वो भी अपने वर्कआउट को करने से पहले, और आपके जो पैर ना उठने की समस्या है, एंकल का पेन है या फीट में तलवे के अंदर, प्लांटर के अंदर पेन है, वो बहुत जल्दी सॉर्ट आउट होने वाला है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, अपने दोस्तों से शेयर करिए, अपने फ्रेंड फैमिली से शेयर करिए, और जब तक नया वीडियो आता है इस चैनल को सपोर्ट करिए, क्योंकि इस चैनल पर ही आपको मिलती है राइट इन्फॉर्मेशन, साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन। जब तक नया वीडियो आता है, keep रनिंग, take care, Bharat माता की जय। Thank you.